बिस्वार्माद रहीं, अस्सलाम उलेकुम, मुझे डॉक्टर मुहमद अमजद नूर कहते हैं, मैं यूरॉलिजिस्ट हूँ और यूरॉलिजिस्ट के साथ जो सबस्पेशेलिटी मैंने चूस की और उसको आज कोई 15 साल हो गए हैं प्रैक्टिस करते हुए, वो इन्फर्टि है कुछ भी हो, मगर जिस तरह और बीमारियों के मतलिक हम बहुत ज्यादा उपन होते हैं अपने घर में, अपने डॉक्टर के साथ और आपस में, तो मेरे इसाब से इस प्रॉब्लम के हवाले से भी हमें बहुत ज्यादा उपन होना चाहिए, क्योंकि जब चीज़ें खुल मगर शुरू के बहुत अर्से तक ये लोगों के जहन में ख्याल था, कि बच्चे नहीं हो रहे तो उसका सारा दारोमदार और आउरत के उपर है, मगर अब जिस तरह वत के साथ सा चीज़ें क्लियर होती चली गई हैं, तो उसके अंदर अगर कोई बच्चा नहीं हो रहा, तो उसके अंदर मर्द और आउरत दोनों के अंदर कोई भी वजुहात हो सकती हैं, जिसकी वज़ा से ये प्राबलम उसका पल को फेस करने पड़ती है, और जहां तक और आउरत का इन्वेस्टिकेशन या उसका मौइना और उसकी मौइने से रिलेटेड जितनी भी चीज़ हमें इनफोर्स करना चाहिए कि जब इस किसम की प्राबलम हो तो दोनों मेल और फीमेल अपना इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाएं, क्यूंके डबलो हो भी कहता है कि 40% जो इशूज होते हो फीमेल में होते हैं और 40% मेल में होते हैं, और 20% जो होता है वो कमबाइन प् जो हमें एक डिरेक्शन देता है कि हम खड़े कहा है और हमने आगे करना क्या है और उसके अवाले से मर्द को थोड़ा सा गाइट करना चाहिए और दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज है यह भी हमारे फिजीशन, डॉक्टर्स या जो मेल इंफर्टिलिटी एक्सपर्ट्स उनको भी इस चीज़ को इंफोर्स करना चाहिए कि यह टेस्ट कब कहां और किस तरीके से और कहां से होना चाहिए क्योंकि नॉर्मली जो हम लैबारिट्री के अंदर माइक्रोस्कोप्स यूज करते हैं वो सिंपल कमपाॉंड माइक्रोस्कोप सोता हैं कहीं कुछ एलेक्ट जिसरा हमारा सेंटर है, concept fertility center, तो ideally ये सीमेन अनलिसिस उन सेंटर पे होना चाहिए जहां पे ये facility जिसरा हमारा सेंटर है, वहाँ available हो. इस test को करने के different तरही कार भी हैं, जिसके ओपर मेरी बहुत सारी presentations भी हैं और बहुत सारे लोग इस चीज़ को जानते भी हैं, कि उसको किस तरह देना चाहिए, centers में देना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जो हमारे laboratories हैं, वहाँ पे toilets के अंदर जो ये sample दिया जाता है, वो जो के non-physiological बहुत ज़्यादा है. तो XC Center का दूसरा फाइदा होता है, कि वहाँ पे privacy होती है, और security environment होता है, जिसमें patient आप खुद और अप्ते partner के साथ आ सकता है, और बहुत ही physiological environment के अंदर ये test deliver कर सकता है. और alhamdulillah, जिससरा हमारे center के अंदर safety and security और इस हवाले से, बहुत सारे जो reservations होते हैं patient के, तो हम पूरी कुशिश करते हैं कि patient का reservation ना हो, और वो बहुत ही एक natural environment के अंदर हमें sample दे, और उस sample के basis पे हम अपना treatment plan कर सकें. तो ये बहुत बड़ा factor है, क्योंकि जब तक ये चीज नहीं होगी, हमारा treatment कहीं पे भी रुख सकता है, अगर female, जो है, वो relatively normal है, तो हमें male के semen analysis के basis के उपर, अपना treatment plan accordingly करना पड़ता है. तो जहां तक infertility के तालुक है, तो अब हमारी society में चीज़े बेतर हो रही है, हमने पहले एक different platform से इस चीज़ को start किया और हमारे center से, 2006 से, कराची center के अंदर provide कर रहे हैं, क्योंकि इस field के अंदर सबसे बड़ा मसला सिर्फ यह है, कि जो table के उस तरफ couple वैठावा होता है, उसके जहां में बहुत सारे queries होती है, और अगर हम IVF, XC की कोई बात करते हैं, तो उसके जहां में होता है कि पता नहीं, यार यह कौन सी एक मरीक की मखलूक है, जो आके test करे तो यह बहुत जरूरी है कि how you just counsel your patient के यार यह ऐसा नहीं है, इसके अंदर चीजें बहुत स्टेट फावर्ड होती है, ऐसा होता है कि जी आपके sperm's है, eggs है, और उसके नहीं कौन्फिडेंस करियेट करना बहुत जरूरी है, couples के उपर, ताके वो इस चीज को समझें कि यह इस प्राबले इलाज मर्ज है और इसको एक प्रॉपर तरीके से उसको अवेल कर सकते हैं, तो इसके लिए जो इंपॉर्टेंट जो मैं कहता हूं, जो बैक बोन होती है आपकी किसी भी IVF सेंटर या IVF के लिए, वो आपकी लैब भी बहुत होती है, तो आपकी लैब के अंदर जो पैरामीटर से उसके बारे में हमें बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा सेंसिटिव होना चाहिए, और अलहम्दुलिल्ला, मैं यह नहीं कि आज इस प्रेटफॉर्म पे जो कॉंसेट का प्रेटफॉर्म मेरे साथ है, और मैं उसके साथ हूँ फॉर दा लास्ट फॉर्ट जो और सारी चीजें जो इससे रिलेटिड होती है, उसको हम अप टू दा मार्ग रखें कि जो दुनिया में जो बेतरीन सेंटर्स हैं जिस लेवल पे काम कर रहे हैं, तो हमारी पूरी कोशिश है कि हम उस लेवल पे जाएं और उस तरीके से अपनी कोशिश करें, हकीकत है, क इसके अवाले से हमें जो फैसिलिटेशन है, जो हमारा पेरेंट सेंटर आस्टेलिया पर्थ के अंदर है, तो वहां से भी हमें एडवांटेज मिल जाता है, कि कोई भी हमें कोई एक्स्टा ऐसी चीज जो हमारे मुल्क में अवेलिबल नहीं है, तो वहां से भी हमें आतम नहीं होता है, अन्सान सोचे के मैं जो हूँ टॉप आफ दा लाइन हो और मैं जो जी सारी चीजे कर रहा हूँ तो इट इस नॉट लाइक दाइट, तो आप किसी से भी कहीं पे भी कोई चीज आपको मशवरा करना चाहिए और मशवर में अल्ला ताला ने वरकत रखी है तो इस मशवरे को आगे बढ़ना चाहिए और अलम्दो इल्ला वी हम गौट इस उपरचूनिटी कि हमें हमारे पेरेंट सेंटर से बहुत जादा जो है वो फैसिलिटेशन बिलती है और हम उसी को चीज़ों को लेके आगे बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं अपती तरफ से कि जो हमारा कपल एक नाउमीदी की सौर पर आया जिस तरह कहते हैं कि जी बच्चा दुनिया के सबसे खुबसूरत चीज़ है और एक बहुत ओर्ट सेंग है कि every woman in this world wants a child at the cost of her beauty तो जब वो इस emotions के साथ आता है तो हमारी तरफ से कोशिश पूरी होती है कि हम उसको कमज़कम उसकी counselling और वो treatment प्रवाइट कर सकें कि जो एक आम आदमे की दस तरस में हैं और बेतर और बेतरीन जो है वो treatment हम उसको प्रोवाइट कर सकें जो दुनिया में अविलेबल है तो इन सारी चीजों को लेते वे मेरी तरफ से और इस सेंटर की तरफ से और इस प्रेटफॉर्म की तरफ से मेरे कलीग्स, मेरे सुसाइटी और सारे लोगों के लिए यह message जरूर है कि कोई भी problem जिस तरीके से हम सारी problem के बारे में फिकर बंद होते हैं तो इस problem को भी हमें फिकर बंद होना चाहिए हमें अपने spouse या partner के साथ एक supportive role play करना चाहिए और male और female के अंदर यह जंग नहीं होनी चाहिए कि जरना तुमारा problem है या तुमारा problem है गर को उस पर इन्वाल्व हो के उस couple को support करना चाहिए ताकि वो आए बहतर तरीके से उस जगह का तायून करें कि जहां पर यह facilities available हैं और अपते हिलाज की तरफ जाए और Allah से दुआ करें कि Allah ताला उसकी जो भी खौाहिशात हैं उसको पूरी करें और इस सारे तरीका कार से जो हम IVF फिर इसकी details में नहीं जा रहाँ भी फिलाल जो भी हम अगर पेशन्ट जिसको IVF या XC जिसको हम कहें या और फियाम में बेबी टेस्ट यूप कहें उसको अगर जरूरत है तो अलहमदुलिल्ला 40-45% chances होते हैं कि उसका बच्चा हो जाए जो pregnancy होती है उसका rate तो इससे ज्यादा होता है because of ये new invention की वज़ा से और हमारी लैब और जो हमें parent institute से जो feedback मिलता है अलहमदुलिल्ला अलहमदुलिल्ला ये हमारी जो success rate है वो बेतर से बेतर होते चले जा रहे हैं और हमें उमीद है कि जो अन्दे आने वाला वक्त है वो हमें और मज़ीद बेतरी के तरफ लेके जाएगा बहुत शुक्रिया अलाफिस